Roots. तो आज के इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं toast के बारे में। तो toast क्या होता है वो मैं आपको दिखाने के लिए लेके चलता हूँ क्रोम पे।
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे एंड्रॉयड के चैंपियन।
एक Toast तो आपने देखा होगा जो हम चाय के साथ खाते हैं वो होता है, और एक Toast क्या होता है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं toast in android, इतना लिखना है और मैंने इसको सर्च किया। अब चलते हैं हम इमेज पे, तो आपको यहाँ पे Toast दिख जाएगा कि Toast होता क्या है। देखो, एक तो Toast ये होता है और एक Toast ये होता है और एक Toast हमारा कुछ ये Toast हमारे होते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मल्टीपल टाइप के Toast होते हैं। जो हमारे बॉटम में मैसेज आता है ना कि अभी जब कोई भी एप्लीकेशन आप जब आप क्लोज़ करते हो तो यहाँ पे आपके पास एक मैसेज आता है कि press again to exit the application, या फिर नेटवर्क कनेक्टेड नहीं रहता तो please connect with your network, या फिर टर्न ऑन वाईफाई, ऐसा करके आपके पास मैसेज आता है। तो उसको भी हम यहाँ पे Toast कहते हैं, राइट। और कुछ Toast हमारे पास इस टाइप के होते हैं, जैसे कि आपने कुछ किसी चीज़ पे क्लिक किया तो वहाँ पे मैसेज आता है। जैसे आपने कोई फील्ड्स में गलत इन्फॉर्मेशन डाल दी, जैसे यूज़र लॉगिन करवाने के लिए क्या कर रहा है, फिल कर रहा है फॉर्म को, लेकिन वो अगर कुछ गलत क्रीडेंशियल डाल देता है तो वहाँ पे नीचे Toast शो होता है कि please fill all the details, या फिर और भी जो भी आपने उसमें Toast लगा रखा होता है वो वहाँ पे शो होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं, Toast कहते हैं। ये कुछ custom toast होते हैं, तो custom toast हम बाद में सीखेंगे। फिलहाल के लिए हम क्या सीखने वाले हैं, ये सिंपल वाला Toast सीखने वाले हैं, राइट। तो हम चलिए Toast के बारे में I hope आपको पता चल गया होगा कि Toast क्या होता है। तो चलते हैं अपने android studio पे और क्रिएट करते हैं एक न्यू प्रोजेक्ट को। तो सबसे पहले एम टी व्यू एक्टिविटी को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, नेक्स्ट पे सिलेक्ट करते हैं, अपने एप्लीकेशन का नाम रखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे रखूँगा मैं Toast, और उसके बाद पैकेज नेम फिलहाल के लिए हम ये नहीं देंगे, लैंग्वेज कॉटलिन रहेगा हमारा, और यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन सेवन रहेगा, राइट। जो भी हमारा रिकमेंडेड है वही हम यहाँ पे रहने देंगे। हम यहाँ पे फिनिश करेंगे और हमारा प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट हो जाएगा स्टार्ट क्रिएट होना, ओके। तो हम वेट कर लेते हैं और बिल्ड को ओपन करके देख लेते हैं कि हमारे प्रोजेक्ट में कोई एरर ना आए। तो हमारा बिल्ड हो चुका है सक्सेसफुली, यानी कि हमारे एप्लीकेशन में कोई भी एरर नहीं आया है और हम यहाँ पे अब कोड करने के लिए रेडी है। तो मैंने सबसे पहले इसको थोड़ा सा जूम किया और जूम किया और अब हमें लगाना है Toast, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले ये हेलो वर्ल्ड है, इसको आपको हटाना है तो हटा लो, नहीं हटाना है तो मत हटाओ। या आपने जो भी यहाँ पे डिज़ाइन कर रखा होगा उसके ऊपर हमें यहाँ पे Toast लगाना है, राइट। तो हम क्या करेंगे, एक बटन लेंगे और उसके बटन के क्लिक पे हम क्या करेंगे, Toast यहाँ पे डालेंगे। तो ये बटन है मेरा, इसको मैंने कंस्ट्रेंट कर लिया लेफ्ट से राइट से, और चलो मैं इसको कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ कैसे भी करके। तो ये कंस्ट्रेंट हो चुका है, राइट। अब ये बटन है, इस बटन की आईडी क्या है हमारे पास, बटन, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा toast. तो बटन toast के नाम से इसकी आईडी मैंने यहाँ पे डाल दी। अब क्या होगा, जैसे इस बटन पे मैं कुछ भी क्लिक करूँगा तो यहाँ पे नीचे हमारे पास एक toast आएगा। तो उसके लिए हमें हम क्या करना है, बस आपको इसकी आईडी याद रखनी है और इसके बाद आपको जाना है इसके बैकएंड के कोड पे, राइट। और सबसे पहले हमारा काम क्या होता है, इस बटन को फाइंड करना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बटन को फाइंड करने के लिए वैल, और यहाँ पे लिखेंगे हम toast बटन और equal to find view by ID, okay. और यहाँ पे आपको इसको बताना रहता है किस टाइप का ये चीज़ है। तो ये हमारा है बटन, और यहाँ पे आप डालोगे आर डॉट आई डी डॉट, और यहाँ पे हमारे पास बटन toast मिल चुका है। ये जो एरर आ रहा है ये ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा, आपको इसके लिए चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब अब क्या करना है, हमें इस बटन के क्लिक पे हमें एक toast लगाना है, राइट। तो हम यहाँ कर करेंगे toast जो बटन है इस पे dot set on click listener हम लगाएंगे। यहाँ पे किसी भी चीज़ पे हम क्लिक लगाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेट ऑन क्लिक लिसनर हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है, सेट ऑन क्लिक लिसनर। और इसके बाद इसके अंदर आप जो भी काम करवाना चाहते हो वो आप इस पर करवा दोगे। तो हमें क्या करना है, इस वाले बटन के क्लिक पे हमें यहाँ पे एक toast शो करवाना है, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम, देखो दो तरीके होते हैं toast लिखने के, या तो आप एक toast खुद लिखो, ठीक है, toast लिखा आपने, डॉट मेक टेक्स्ट लिखा, और इसके बाद आपको डालना रहता है कॉन्टेक्स्ट, है ना, और जो भी आपका कैरेक्टर है वो डालना है आपको, और उसके बाद आपको ड्यूरेशन डालनी है, ठीक है। तो एक हम कस्टम डालेंगे और एक मैं आपको शॉर्टकट तरीका भी बताऊंगा, ओके। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट पूछ रहा है तो उसको हमें कहाँ पे शो करवाना है, यहीं करवाना है, तो हम यहाँ पे डाल देंगे दिस, यानी कि यहाँ पे। और कैरेक्टर सीक्वेंस में आपको क्या डालना रहता है, जो भी आप मैसेज वहाँ पे शो करवाना चाहते हो। तो यहाँ पे लिखूँगा हाई I am toast, इतना लिखा मैंने। और इसके बाद अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लास्ट चीज़ क्या चाहिए इसको, लेंथ चाहिए, ठीक है। तो लेंथ डालने के लिए अपन क्या डालते हैं, toast डॉट लेंथ। यहाँ पे आ गया, आपके पास दो लेंथ मिलते हैं, राइट, या तो शॉर्ट डाल लो या फिर आप लॉन्ग डाल लो। हम यहाँ पे दोनों को देखेंगे, शॉर्ट्स में क्या होगा और लॉन्ग में क्या होगा। तो यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं शॉर्ट वाला यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, और लास्ट में जाने के बाद आपको डॉट और यहाँ पे क्या कर देना, आपको शो कर देना है, ओके। इतना करा, आपका toast बिल्कुल रेडी है। अब देखो मैं इसको रन करता हूँ और अपने एमुलेटर को ऑन होने देता हूँ, ओके। ओके, ये हमारा एक इशू आ रहा है, ये आपके पास नहीं आएगा। बाय डिफ़ॉल्ट जो मेरा लेटेस्ट वर्जन है, मतलब जो कंपाइलेशन वर्जन है एस डी के, उसका थर्टी फोर पे मुझे यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे बिल्ड पे जाता हूँ और यहाँ पे और यहाँ पे इसको मैं थर्टी फोर कर दूँगा। अगर आपके भी ये इशू आए तो आप ये भी, आप भी ये कर सकते हो। और मैं इसको सिंक करता हूँ और अब रन करते हैं। तो रन किया मैंने, और शायद हमारा एप्लीकेशन ने रन नहीं किया था, एक बार और मैं रन करता हूँ। अब रन हो रहा है।
और हमारा एप्लीकेशन अब रन हो चुका है। अब देखो ये हमारा सेम एप्लीकेशन है। अब मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो नीचे हमारे पास ये टोस्ट शो हो जाएगा जो हमने यहाँ पे लिखा है। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान देना, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और ये हमारे पास टोस्ट आ चुका है। ओके, लेकिन ये क्या हुआ, आया और चला गया। ठीक है, तो इससे क्या हो रहा है कि इसका जो लेंथ है ना वो इससे इसका पता चल रहा है। मान लो कि आपने ये आया और चला गया तो इससे क्या होता है, जल्दी हमारा टोस्ट हट जाता है। लेकिन आपको इसको थोड़ी देर ज़्यादा के लिए होल्ड करना है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे इसकी लेंथ को चेक करोगे। ठीक है, अब यहाँ पे एक बार हम चेक करते हैं, वन टू थ्री सेकेंड में, मतलब ये थ्री सेकेंड में यहाँ पे चला जाता है। अब हमें मान के चलो यहाँ पे लेंथ शॉर्ट नहीं रखना है, तो यहाँ पे आप डालोगे लेंथ लॉन्ग। लेंथ लॉन्ग डाला मैंने। और एक चीज़ मैं और बता देता हूँ आपको, मान के चलो आपको अपने टोस्ट में इमोजी ऐड करना है तो आप दबाओगे window plus greater than sign और इसके बाद आपके पास इमोजी का एक पैनल ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे इमोजी भी यूज़ कर सकते हो। तो जैसे मैं जो इमोजी यूज़ करना चाहूँ मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ इसको रन किया वापस से और चला के देख लेते हैं कि अब जो है इसका लेंथ और इसमें इमोजी आ रहा है या नहीं। तो मैंने इस पर क्लिक किया, अब देखो इमोजी आ गया, लेकिन अब इसकी लेंथ भी देखना बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है। अब मैं वापस काउंट करूँगा, वन टू थ्री फोर फाइव। तो यहाँ पे लेंथ जब लॉन्ग करते हैं तो हम यहाँ पे फाइव सेकेंड के लिए अपने टोस्ट को होल्ड करवा सकते हैं। तो ये दो चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी। कुछ चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपका एंड्रॉयड डिवाइस जो है एंड्रॉयड ट्वेल्व से कम होगा तो आपके पास जो ये आइकन है वो आइकन यहाँ पे आपके पास शो नहीं होगा। ओके, तो आप मेक श्योर करें कि आपका एंड्रॉयड जो वर्जन है वो ट्वेल्व से ऊपर हो या ट्वेल्व हो, तब आपके पास ये आइकन शो होने वाला है। ओके, और ये आइकन किसका आइकन है, जो हमारे एप्लीकेशन का आइकन होने वाला है, वो आइकन यहाँ पे ये होता है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। अब मल्टीपल केस में हम इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो जैसे आप एक कंडीशन लगाओगे, इफ़ कंडीशन लगाए, इफ़ अगर दोनों फील्ड फील्ड हाँ, जैसे आप फॉर्म फॉर्म एंटर फॉर्म में यूज़र के डिटेल्स एंटर करवा रहे हो, यूज़र के आईडी और पासवर्ड, तो आप क्या लिखोगे, if both are field not empty then क्या कर दो, यूज़र को साइन इन करवा दो। अगर एक भी फील्ड हमारे पास एम्प्टी है तो क्या करवा दो, toast message ऑटोमेटिक शो करवा दो। तो आपको बस इतना सा लिखना है। तो मैं एक चीज़ और आपको यहाँ पे बताना बताना चाहता था कि डायरेक्ट आप इसको कैसे लिखोगे। यहाँ पे तो हमने खुद से लिखा तो हमें याद रहे ना रहे, कभी कभार कुछ गलती हो जाए, तो इसको खुद का लिखने का आपका सिंपल सा तरीका है। यहाँ पे हमने क्या किया था, कैपिटल टी लिया था, लेकिन आपको यहाँ पे स्मॉल टी लिखना है, ओ लिखना है, ए लिखना है। इतना लिखते आपके पास क्या आ जाएगा, एक कोड स्निपेट जैसा ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन स्मॉल आपको रखना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो देखो पूरा का पूरा यहाँ पे आपका लिखा हुआ आ गया। और दो ही चीज़ आपको यहाँ पे चेंज करनी है, एक तो आपका कॉन्टैक्ट यहाँ पे डालना है और यहाँ पे आपको इसका मैसेज डालना है। तो कॉन्टैक्ट हम यहाँ पे डाल देंगे दिस, और मैसेज में आप डाल दोगे जो भी आप मैसेज डालना चाहते हो। तो इतने से आपको समझ में आ गया होगा कि शॉर्टकट क्या है तरीका इसको लिखने का और इसका लॉन्ग टर्म तरीका क्या है। तो मेक श्योर कि आप ज़्यादातर यही यूज़ करें, जिससे आपका टाइम भी बचेगा और गलती होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाएंगे। Okay, so thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट में एक अच्छा सा कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको जैसा कि पता होगा कि ये सीरीज़ हम चला रहे हैं, जो भी वीडियोस में आपको पहले से कॉन्सेप्ट समझने में इशू हो या किसी वीडियो में साउंड का इशू हो तो वो आप हमें कमेंट में आके बता सकते हैं। तो हम उस वीडियो को अच्छे से वापस से रिकॉर्ड करके या कॉन्सेप्ट को आपको समझाने में दिक्कत हुई होगी उसको हम यहाँ पे क्लियर करेंगे। So thank you for watching Neat Roots.